नमस्कार बच्चों, in this episode we are going to discuss class 10th SST social science worksheet number 38 P। ये आपकी सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस इजी इंपॉर्टेंट वर्कशीट में हम मैप वर्क अपनी थीम को कंटिन्यू करेंगे और डिस्कस करेंगे ज्योग्राफी के फोर्थ चैप्टर एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट मैप वर्क के क्वेश्चंस। लेट्स बिगिन। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम अपने टास्क को चेक करते हैं कि टास्क हमें क्या मिला है। टास्क यहाँ पे दिया गया कि locate the major rice and wheat producing states on the given political outline map of India. यानी इंडिया के पॉलिटिकल आउटलाइन मैप के ऊपर हमें मेजर राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट को लोकेट करना है और मेजर वीट प्रोड्यूसिंग यानी कि गेहूं के प्रमुख जो उत्पादक राज्य है उनको हमें लोकेट करना है। कितने लोकेट करने, हमें एटलीस्ट फोर फाइव स्टेट्स का आइडिया होना चाहिए। फोर फाइव स्टेट्स का आइडिया होना चाहिए, मैंने बोला है। आइडिया क्यों होना चाहिए कि इसमें से हमें जो एग्जैक्टली पता होना चाहिए वो होना चाहिए लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि इस बार जो आपके टर्म वन में मैप वर्क के क्वेश्चंस आएंगे तो उसमें एमसीक्यूज रहेंगे और काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है, प्रोबेबिलिटीज़ है कि उसमें जो आपका लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम इन इंपॉर्टेंट जो स्टेट्स हैं इनको लोकेट करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस और किस तरीके से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। लेट्स बिगिन। चलिए सबसे पहले इनको सॉल्व करते हैं। तो ये हमें दिया गया मैप साथ में अटैच करके, इसके ऊपर हम सॉल्व नहीं करने वाले, एक सेपरेट मैप है जिसके ऊपर हम सॉल्व करेंगे ताकि आप अच्छे से समझ पाओ कि कौन से मेजर वीट और राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं। तो यहाँ पे मैंने नंबरिंग कर दी है ताकि आपके माइंड में कंसेप्ट और बेहतर तरीके से क्लियर हो पाए। तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट है, लार्जेस्ट वीट प्रोड्यूसिंग, प्रोड्यूसिंग स्टेट है, वो है यूपी, उत्तर प्रदेश। ठीक, ये हो गया यूपी। उसके बाद सेकंड जो, अ, इंपॉर्टेंट, अ, वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो है आपका मध्य प्रदेश, थर्ड आपका पंजाब, फोर्थ आपका हरियाणा और फिफ्थ आपका राजस्थान। ठीक, तो ये आपका टोटल एरिया आ जाता है जहां पर वीट प्रोड्यूस किया जाता है। ये टॉप फाइव स्टेट्स आ जाते हैं। क्लियर। अब इसमें से जो टॉप फाइव स्टेट्स है, second, third, fourth, fifth, doesn't matter कि ये अगर आगे पीछे होते हैं कोई मैटर नहीं करता, नंबरिंग कोई नहीं पूछने वाला आपसे। लेकिन जो फर्स्ट है यूपी है, ये आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए। अब यूपी से रिलेटेड दो टाइप से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं। फर्स्ट, इसको लोकेट किया जाएगा with the point A, okay, और आपसे पूछा जाएगा कि आइडेंटिफाई दिस स्टेट। तो बहुत ईजी है, तो सिक्स सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए बच्चे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो पूरे स्टेट का बात पूछे जा रहे हैं तो स्टेट किसी को पता है। लेकिन सेकंड जो चांसेस है, ऑप्शन है कि कैसे पूछा जाएगा, यहाँ पे पॉइंट ए दिया जाएगा, उसके बाद आपको बताया जाएगा कि here the point A is the UP, okay. उसके बाद आपको बताना है कि UP is the largest producing state of which crop, फिर हमें आइडेंटिफाई करना होगा। तो हमें दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए कि ये यूपी है मैप के ऊपर एग्जैक्टली, और उसके बाद आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है किसमें आता है, ये वीट में भी है। वीट के साथ साथ शुगर केन का भी सबसे बड़ा जो प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो यूपी आता है। तो दोनों चीज़ें हमारे माइंड में क्लियर होनी चाहिए। कई बार हम वीट को लेकर के चले और शुगर केन को भूल जाए और कंफ्यूज हो जाएं कि अच्छा वीट तो ऑप्शन ही नहीं है, शुगर केन ऑप्शन कहाँ से आ गया। ओके, तो ये हमें अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये हमारा हो गया पहला जो टास्क है। पहला टास्क एक बार फिर से देख लीजिए कि वीट के जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन से, फर्स्ट पोजीशन पे आ गया आपका यूपी उत्तर प्रदेश, सेकंड पे आपका आ गया मध्य प्रदेश, थर्ड है आपका पंजाब, फोर्थ आपका हरियाणा और फिफ्थ आपका राजस्थान। यानी ये जो टोटल एरिया है ये मेजर वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स का है। उसके बाद सेकंड जो हमारा टास्क है इसमें हमें लोकेट करना है major rice producing states. Okay, यहाँ पर भी मैंने नंबरिंग कर दिया ताकि आप अच्छे से इस कंसेप्ट को समझ पाओ। तो यहाँ पे राइस की बात करें, चावल की बात करें, तो सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है, सबसे बड़ा जो प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में तीन क्रॉप ली जाती है, अमन, ओस, बोरो, यानी कि पूरे साल में तीन फसलें चावल की ली जाती है, यानी चावल काटा चावल बोया, चावल काटा चावल बोया, उसी में लगे रहते हैं वो सारे। ओके, तो राइस में वेस्ट बंगाल फर्स्ट पोजीशन पे, उसके बाद सेकंड पे आ जाता है यूपी, थर्ड पे पंजाब, फोर्थ पे उड़ीसा और फिफ्थ पे आ जाता है बिहार। इसके अलावा सिक्स्थ पे हरियाणा, सेवन्थ पे आपका झारखंड आ जाता है। यानी ये जो टोटल एरिया है ये आपका राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट्स का एरिया आ जाता है। इसमें भी अगेन आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा कि वेस्ट बंगाल आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि ये वेस्ट बंगाल है, और ये भी अच्छे से पता होना चाहिए कि ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है राइस का। राइस के साथ साथ जूट में भी ये फर्स्ट पोजीशन पे आता है, तो कंफ्यूज नहीं होना, दोनों आपके लिए अच्छे से क्लियर होने चाहिए। तो ये थी हमारी आज की काफ़ी easy interesting important worksheet. I hope सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसके साथ साथ आपका ज्योग्राफी का जो टर्म वन का या टर्म टू का जितना भी सिलेबस है मैप का, वो हमने एक सिंगल वीडियो में आपके साथ शेयर किया हुआ है। ओके, पब्लिश की हुई ये वीडियो, ये अट्ठाईस से उनतीस मिनट के ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन मिनट्स की वीडियो है। उसमें से जो आपके थ्री चैप्टर्स आ रहे हैं आपके मैप वर्क में टर्म वन में, फर्स्ट चैप्टर आ रहा है जिसमें आपके सिक्स पॉइंट्स बनेंगे, सिक्स सॉइल्स। सेकंड नहीं है, उसके बाद थर्ड चैप्टर वाटर रिसोर्सेज, उसमें से आपके एट डैम्स दिए गए यानी कि फोर्टीन हो गए, और एट क्रॉप्स दे गई आपके फोर्थ चैप्टर एग्रीकल्चर से। टोटल ट्वेंटी टू क्वेश्चंस बनते हैं। अब ये जो ट्वेंटी टू क्वेश्चंस है ये आपके अच्छे से नहीं, बहुत अच्छे से तैयार होने चाहिए। इस बार आप फोर्टी में से फोर्टी स्कोर कर सकते हो। एक ही चीज़ जो आपको रोक सकती है वो आपका मैप वर्क, क्योंकि आपको थ्योरेटिकल जो क्वेश्चंस है उसमें आपको इंटरनल चॉइसेस मिलेगी, यहाँ पर नहीं मिलने वाली। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको क्लास नाइन टेंथ मैप वर्क की एक प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ पर ये वीडियो मिलेगा। आप बारह से तेरह मिनट में इस वीडियो को देखिए और आप अपने सारे कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हो। उसके बाद एक बार प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। आज के इस एपिसोड में इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।